तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें बेसिकली क्या कहते हैं कि radius of a planet is R one, ठीक है। कोई प्लेनेट ले लो, चलो हम लोग कोई प्लेनेट बना देते हैं यहाँ पे। तो let us consider any planet. तो चलो यहाँ पर कोई प्लेनेट बना लेते हैं, दिस इज द प्लेनेट। तो ये कोई प्लेनेट है जिसका रेडियस कुछ radius of planet R a satellite revolve in orbit of radius R. तो यहाँ से तुम देखोगे ये यहाँ पर एक, मैं थोड़ा सा और आपके लिए बनाता हूँ, तो ऐसा कुछ क्वेश्चन है। तो ये, तो ये एक हाइपोथेटिकल ये वाला जो प्लेनेट है ये एक प्लेनेट है और इस प्लेनेट के अराउंड ये इस पाथ में एक सैटेलाइट मूव कर रहा है, सैटेलाइट मूव कर रहा है और उस सैटेलाइट को मैं ऐसे दिखा देता हूँ। और ये ये कह रहे हैं कि radius of planet is R one, ये वाली जो रेडियस है दैट इज़ आर वन, और सैटेलाइट जो है सर्कुलर ऑर्बिट में जो मूव कर रहा है, ये जो सैटेलाइट है इसकी रेडियस ये आर टू है। This is the satellite moving in this orbit like this R two. Time period of satellite T दिया हुआ है, तो फाइंड करना है acceleration due to gravity of the planet, मतलब इसके सरफेस पर अगर कोई ऑब्जर्वर है या यहाँ पे, तो ये जो प्लेनेट है इसके सरफेस पे जी की वैल्यू कितनी होगी। तो देखो सिंपल सी बात है, जी की वैल्यू का क्या कॉन्सेप्ट है, जी की वैल्यू का क्या लॉजिक है बोलो। तो जी, जी एट प्लेनेट जो है, जी एट प्लेनेट अगर मैं देखूं तो जी इज इक्वल टू होता है जी एम ओवर आर का स्क्वायर, तो आर वन का स्क्वायर, तो जी, जी एम क्या है, acceleration due to gravity, M क्या है, मास ऑफ द प्लेनेट। तो ये वैल्यू अननोन है, तो इसको मैं निकाल के अगर मैं फर्स्ट में रख दूं तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब जी एम की वैल्यू कैसे निकलेगी, बाई केपलर्स लॉ में पता है कि टाइम पीरियड का square is proportional to some constant R की पावर क्यू। तो यहाँ से टाइम पीरियड का स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगा, केपलर्स जो कांस्टेंट है इसको आप याद रखो four pi square is equal to G M और ये आर की पावर क्यू मतलब आर टू की पावर क्यू। तो यहाँ से जो जी एम की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास, जी एम की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फोर पाई स्क्वायर और आर टू का power Q divided by T two square. तो यहाँ से तुम देखोगे तो ये बेसिकली क्या मिलने वाला है यहाँ से जी एम की वैल्यू। अब इसको पुट कर दो वन में, तो वन में पुट कर दोगे तो उस प्लेनेट पे जो जी की वैल्यू आ जाएगी वन अपान आर वन का स्क्वायर तो पहले था, और यहाँ से जी एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी तो four pi square is equal to R two square is equal to two two square. तो यहाँ से जो फाइनली जो जी की वैल्यू आ जाएगी वो अच्छे से मुझे दिखने लगेगी, वो आ जाएगी फोर पाई स्क्वायर अपॉन टी का स्क्वायर और ब्रैकेट में R two upon R one का होल स्क्वायर। तो this is the final solution. तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ था नहीं, की कॉन्सेप्ट था कि जी का फार्मूला लगाना था, किसी भी प्लेनेट के लिए आप लगा सकते हैं, उस प्लेनेट के लिए ये वाला लगा दिए और उसके बाद टाइम पीरियड और रेडियस में रिलेशन पता होना चाहे तो आप डिराइव कर लो और चाहे तो आपको याद होगा। तो thanks for watching this video.